देश में लोगों के मन में सवाल है, मिड एर फायर क्राइसिस का क्या मतलब होता है जब आप इस तरह का हेलिकॉप्टर जुड़ा रहें मी 17 ये टैंक ये जो फ्यूल टैंक है ये बुलेट होल आगर आप इस पे गोली चलाते हैं तबी भी ये फायर नहीं पकड़ता है क्यू बुचर गिरने के बाद टैंक फटके जब बाहर फैयूल कि रहा है तब आग लगा ये इसके रोटर पर मॉल्टिपल गोलिया लग चुकी और इसके बात अमने कारगिल में कारगिल में हमने देखा है रोटर पर गोल होली लगने के बावजूद है है की मैं लिएर समयूं य और यह हेलिकॉप्टर बना ही combat conditions में इस्तिमाल करने के लिए और इसमें आयार सप्रेसेंट हैं रडार जैमर्स हैं कई कई सारी बाते निकला रही हैं कि मिजाल मारा यह वो है यह सारी conspiracy theory है इसको दर्गिरा में कनारे करना चाहिए और inquiry और इसका जो जो ब्लक बॉक्स कहते हैं इस अधार यह 10,000 परामेटर रेकॉड करता है हर चीज को रेकॉर्ड करता है इंजिन के हर प्रेशर पॉइंट को देकॉड करता है click on the Canadian परावत हुआ है और कल परसों नरसों तक ब्लैक बॉक्स की सारी चीज़ें आ जाएंगी लेकिन इंक्वाइर कर रहे हैं सरु उसी का वेट कर रहे हैं अमिताब रंजन ग्रूप कैप्टन भी हमारे साथ रिराट जुट गए हैं अमिताब रंजन जी आप बताइए अभी तक एक सेकंड सरु मैं एक एकदम आम आदमी की तरह आपसे सवाल पूछ रही हूँ लोगों को अलग-अलग तरह की जानकारी मिल रही है कई लोगों को ये बताय गया है मिड़े, फायर क्राइसीश हो गया जो वहां पर चुष्मिदीथ थे, कुछ ने बताया कि शरीरों में आ के क्राइसिस को समझा होगा देखा होगा आप जब यह तस्वीरे देख रहे हैं आपको क्या समझ में क्या मिड एर जब हवा में ही थे तब आग लग गई क्या हुआ सर आखेर मौसम खराब सबसे सेफ इसे व्याइपी हेलिकॉप्टर माना जाता है फिर क्या हुआ सर देखें मैं ग्रुप का अपने अगस्तिन की बात से सोब रतिशत सहमत हूँ कि यह हलिकॉप्टर एक टैंक है मेरे खुद के जहाज में कम से कम एक या डेढ़ हजार गोलियां लगी है खुद मैं फ्लाई कर रहा था तब लगी है और उसके बाद हम उसको उड़ा करके करीब 6 गंट से दूर अपने बेस तक वापस पहुंच पाए तो यह टैंक है और जितने उन्होंने टेकनिकल टीटेल्स कही वह भी सारी किस्ता सही है और एग्री टू वाटी सेज डाट यह इन एड़टेंट वेदर में एंटर गुया है वह इन एड़टेंट जो कहते हैं कि किसी कारण यह खराब मौसम में गुशा है और खराब मौसम में गुशने का कारण क्या है यही है जो इस एक्सेड़ाये का त्योरी आई आपको क्या सबसे प्रॉबोबल लग रहा है आपको क्या समझ में आ रहा है जब यह तस्वीरे क्योंकि अभी यह तस्वीरे जो हम दिखा रहें अपने दर्शकों को यह एकदम शुरुआ थी जैसे ही फाइर ट्राइसिस हुआ है हेलिकॉप्टर क्रैश हुआ है हम दिखा रहे हैं पेड़ से टकराया खराब मौसम हुआ उसकी वज़े से क्या हुआ सर क्यों फाइर आप खुद कह रहें कि जिस तरह का आप लोग बता रहें कॉम्बैक्ट हेलिकॉप्टर हम तो बस यह समझना चाहिए